Hello everyone, welcome to the channel Study with Pooja. So इस वीडियो में हम करेंगे type of pigments के बारे में and absorption and action spectrum के बारे में। तो इसमें से नीट हो गया या मास्टर कैडर हो गया, इसमें से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इस टॉपिक को करके इसके साथ C three C four cycle और जो लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन है वो भी डिस्कस करेंगे। तो पिछली वीडियो में जो पहली इसकी वीडियो थी उसमें हमने प्लांट्स के बेसिक्स के बारे में पढ़ा था और कुछ साइंटिस्ट के बारे में पढ़ा था जिन्होंने हमें ये बताया कि सनलाइट या कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह जो है वो ज़रूरी है। वैसे ही आ, हमें पीछे ये भी बताया गया था कि जो लाइट होती है, जैसे सनलाइट जो है जब ब्रेक होती है अपने सेवन कलर्स में तो उसमें से ब्लू और रेड रीजन में सबसे ज़्यादा Photosynthesis जो है वो होती है। तो अभी ये पिगमेंट करने से पहले हम देखते हैं क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर। तो ये क्लोरोप्लास्ट जो है इसको बोलते हैं साइट ऑफ Photosynthesis. Photosynthesis सबसे ज़्यादा होती है इस एरिया में, क्लोरोप्लास्ट में। और क्लोरोप्लास्ट जो है ये लीव्स के गार्ड सेल्स के अंदर पाया जाने वाला एक पार्ट होता है क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट में ही होते हैं छोटे छोटे इस तरह से स्ट्रक्चर होता है, उसको बोलते हैं थाइलोकॉइड। जब ये थाइलोकॉइड इस तरह से थोड़े इकट्ठे हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं ग्रेना। तो इस ग्रेनम पार्ट जो होता है इसी के अंदर ही, मतलब इस थाइलोकॉइड ग्रेनम पार्ट के अंदर ही क्या होते हैं, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ठीक है। और उसी क्लोरोफिल जो ग्रीन पिगमेंट है उसी की वजह से Photosynthesis होती है। अभी तक तो हम ये पढ़ते हैं कि जो क्लोरोफिल है उसकी वजह से Photosynthesis होती है, बट वो अकेला ही पिगमेंट नहीं होता, उसके साथ और भी कई पिगमेंट होते हैं, तो उन्हीं के बारे में आगे डिस्कस करते हैं। तो जैसे पिगमेंट हैं जो कि हेल्प करते हैं Photosynthesis में, वो होते हैं chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll and carotenoids. ये चार पिगमेंट होते हैं, ठीक है। जैसे कि कई बार हमने लीव्स में देखा होता है कि लीव्स का कलर अलग अलग होता है। कई लीव्स जो होती हैं प्लांट की उनका कलर ब्राइट ग्रीन होता है, कईयों का लाइट ग्रीन होता है, कईयों का कईयों की लीव्स पे ब्राउनिश रेडिश कलर भी दिखाई देता है। तो वो इन्हीं पिगमेंट्स की वजह से होता है। Chlorophyll A blue colour, blue green colour का दिखाई देता है, क्लोरोफिल येलोइश ग्रीन कलर का, ज़ैंथोफाइल अकेला येलो कलर का, एंड कैरोटिनॉइड्स जो हैं yellow to yellow orange colour के। जैसे कैरेट का कलर होता है, कैरेट से कैरोटिनॉइड याद कर सकते हैं, येलो ऑरेंज कलर का होता है, ठीक है। इनमें से जो क्लोरोफिल ए है ये इसेंशियल पिगमेंट माना जाता है, ठीक है, जो कि ज़रूरी है, जिसकी वजह से मेन Photosynthesis हुई। और जो क्लोरोफिल बी, ज़ैंथोफाइल और कैरोटिनॉइड होते हैं इनको हम बोलते हैं असेसरी, ठीक है, असेसरी पिगमेंट कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि इसका कोई फंक्शन नहीं है, ये क्या करती हैं, ये भी लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। लाइट को एब्जॉर्ब करके देन ये Photosynthesis के लिए क्लोरोफिल ए को ही ये लाइट प्रोवाइड कर देते हैं वो, ताकि क्लोरोफिल की जो एनर्जी है वो बढ़ जाए और Photosynthesis ज़्यादा हो जाए। इसके अलावा ये जो असेसरी पिगमेंट हैं ये इवन जो क्लोरोफिल ए है उसको बाकी की वेवलेंथ की वेवलेंथ से बचा के रखते हैं ताकि वो इसको डैमेज ना कर सके या इसका फोटोसिंथेटिक रेट मतलब Photosynthesis करने का रेट ना कम कर दें, ठीक है। तो जो Photosynthesis होती है ना, ये 400 वेवलेंथ की अगर बात करें, 400 टू 700 नैनोमीटर की वेवलेंथ जो होती है उसमें सबसे ज़्यादा Photosynthesis जो है वो होती है, ठीक है। तो इसीलिए ये 400 टू 700 नैनोमीटर की जो रेंज वाली वेवलेंथ होती है ना, इनको हम बोलते हैं पार। पार यानी कि फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, ठीक है। फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशंस जो हैं, जो Photosynthesis को एक्टिव करने में रेडिएशंस हेल्प करती हैं, ठीक है। तो इनकी इन ही की वजह से Photosynthesis रेट बढ़ जाता है, ठीक है। तो अभी इसके आगे करते हैं Absorption spectrum के बारे में। Absorption यानी कि एब्जॉर्ब करना, स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम का तो हमें पता है कि जो लाइट होती है, ठीक है, जब वाइट लाइट पास करती है तो इन्वायरमेंट में से पास करके, लेयर्स में से पास करते करके आती है, तो वो सेवन कलर में डिवाइड हो जाती है, ठीक है, विबग्योर में डिवाइड हो जाती है। तो इसमें से ब्लू और रेड रीजन जो होता है इसमें सबसे ज़्यादा ज़्यादा Photosynthesis होती है। क्यों? क्योंकि ये जो हैं यहाँ पे वेवलेंथ ज़्यादा होती है, तो ये विजिबल स्पेक्ट्रम होता है। 400 टू 700 वाला जो पार्ट होता है ना, वो असल में यही होता है, ठीक है। तो इसमें Absorption spectrum काम करता है। Absorption spectrum जो है वो ग्राफ है जिसके थ्रू हम ये देखते हैं कि कौन सा पिगमेंट कितनी ज़्यादा Absorption कर रहा है वेवलेंथ की, ठीक है। तो इसको आगे ग्राफ के थ्रू करते हैं। ये है Absorption spectrum का वो ग्राफ, ठीक है। इसमें हम देखेंगे यहाँ पे 400 टू 700 की जो वेवलेंथ है, पार है, वो प्रेजेंट है। ऊपर है Absorption स्पेक्ट, Absorption कितनी हो रही है पिगमेंट्स के थ्रू, ठीक है। तो ये वाला जो हम देख रहे हैं, ये वाला होता है क्लोरोफिल ए, ठीक है, ये ग्रीन वाला है क्लोरोफिल बी एंड येलो वाला है कैरोटिनॉइड, ठीक है। इसमें अगर हम देखें तो 400 और 700 की रेंज में सबसे ज़्यादा Photosynthesis करने वाला पिगमेंट है क्लोरोफिल ए, ठीक है। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे भी 400 के पास जाके Photosynthesis, सॉरी ये लाइट एब्जॉर्ब कर रहा है, वेवलेंथ एब्जॉर्ब कर रहा है, यहाँ पे भी ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। क्लोरोफिल बी भी कर रहा है लाइट एब्जॉर्ब, बट यहाँ पे तो ये बहुत कम है ना as compare to chlorophyll A, तो इसीलिए क्लोरोफिल ए जो है इसको कहा जाता है कि ये सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है लाइट को। तो जो 400 और 700 का ये एरिया है, है ना, इसमें जो वेवलेंथ वाला ये एरिया है, इसमें जो कलर हैं विबग्योर के वो कौन-कौन से होते हैं, वो कलर होते हैं ये वाले, ठीक है। वॉलेट, वॉलेट कलर यहाँ पे देखो आप, जो क्लोरोफिल ए है, है ना, वो जब ज़्यादा है तो वहाँ पे वेवलेंथ, सॉरी वहाँ पे कलर कौन सा है, वॉलेट और ब्लू कलर है, है ना। मेन ब्लू रीजन जो होता है वहाँ पे ब्लू रीजन में सबसे ज़्यादा Photosynthesis हो रही है, ठीक है। तो ये ब्लू रीजन एंड फिर धीरे धीरे कम हो गया, फिर से जो है वो ऊपर हो गया। तो कौन सा रीजन है यहाँ पे सेवन हंड्रेड के पास, ये है orange red, red region mean है, ठीक है। तो रेड और ब्लू रीजन जो होता है, ब्लू कलर यहाँ पे होता है वेवलेंथ का, वहाँ पे ज़्यादा क्या होती है, Photosynthesis होती है। तो ये 400 और 700 के आसपास का एरिया जो होता है प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसमें हमने देखा कि लाइट जो है, मतलब जो वेवलेंथ है उसको कौन सा पिगमेंट ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, तो कौन सा कर रहा है, क्लोरोफिल ए सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है। देन वो जो बाकी की क्लोरोफिल बी और कैरोटिनॉइड हैं वो भी लाइट को जो एब्जॉर्ब की होती है उसको दे देते हैं क्लोरोफिल ए को, ताकि क्लोरोफिल ए उसको Photosynthesis करने में यूज़ कर सके, ठीक है। तो इसके बाद है कि अभी जो ये दिखाया हुआ है कि इसमें ऑक्सीजन भी रिलीज़ होती है, है ना। तो जब भी ये रिएक्शन होती है तो उसके दौरान ऑक्सीजन रिलीज़ होती है Photosynthesis में, है ना। तो अभी ऑक्सीजन ज़्यादा कहाँ पे रिलीज़ हुई, पीछे भी जब हमने वो एक्सपेरिमेंट पढ़ा था तब हमने पढ़ा था कि जब ऑक्सीजन रिलीज़ होती है तो कहाँ पे है ऑक्सीजन ज़्यादा, कहाँ पे होगी, जहाँ पे Photosynthesis ज़्यादा होगी। Photosynthesis कहाँ पे होगी, जहाँ पे Absorption, Absorption ज़्यादा होगी। तो ये ब्लू और रेड रीजन जो है वहाँ पे ऑक्सीजन रिलीज सबसे ज़्यादा होती है, that means यहाँ पे Photosynthesis भी जो है वो ज़्यादा हो रही है Absorption के थ्रू, ठीक है। सो यही दिखाया हुआ है। इसके बाद ये तो हमने Absorption spectrum के बारे में कर लिया। नेक्स्ट जो है Action spectrum बताया हुआ है। Action spectrum का मतलब क्या है कि जब जिस ग्राफ के थ्रू हम ये देखते हैं कि अलग-अलग वेवलेंथ जो हैं वो वहाँ पे कौन से एरिया में, कौन सी अलग-अलग वेवलेंथ में जो Photosynthesis है वो ज़्यादा हुई है, वो है Action spectrum, ठीक है। Absorption में हमने देखा था कि कौन सा पिगमेंट किस वेवलेंथ को सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है, वो Absorption spectrum था। एक्शन में क्या है कि रेट ऑफ Photosynthesis जो है ये एक्शन ही था हुआ, ठीक है। तो एक्शन मतलब रेट ऑफ जो Photosynthesis है वो किस पार्ट में, किस वेवलेंथ में ज़्यादा हो रही है, ठीक है। तो ये होता है Action spectrum. तो यहाँ पे देखें ये क्लोरोफिल ए का उन्होंने दिखा दिया 400, 450 के आसपास और 700 के आसपास, ठीक है, 680 के आसपास जो है वो जो है इस एरिया में जो Photosynthesis है वो ज़्यादा होती है। क्यों? ये Absorption ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों को इसी ग्राफ में दिखा दिया गया है। ये वेवलेंथ दिखाई है नैनोमीटर में, ये लाइट एब्जॉर्ब हो रही दिखाई है कि क्लोरोफिल ए ने लाइट सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब की, उसके कारण क्या हुआ, Absorption की वजह से Photosynthesis ज़्यादा हुई। तो इसी एरिया में ब्लू से ब्लू और रेड एरिया में क्या होगा, ऑक्सीजन भी ज़्यादा इवॉल्व होगी, ठीक है। तो अभी ये जो होते हैं एरियाज़, ठीक है, यहाँ पे Photosynthesis ज़्यादा होती है। एसेसरी पिगमेंट और जो इसेंशियल पिगमेंट हैं इनके बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है। तो जो इमर्सन, रॉबर्ट इमर्सन नाम का पर्सन था, रॉबर्ट इमर्सन नाम का जो पर्सन था उसने 1950 में हमें ये बताया था कि जो जहाँ पे लाइट कम होगी, मतलब लाइट जो है या वेवलेंथ जो है वो कम होंगी, वहाँ पे कम Photosynthesis है। जहाँ पे ज़्यादा होती है, लॉन्गर वेवलेंथ होती है, वहाँ पे रेट ऑफ Photosynthesis ज़्यादा होता है, है ना। जैसे ब्लू और रेड रीजन में हुआ, ठीक है। तो वहाँ पे Photosynthesis रेट ज़्यादा था क्योंकि वेवलेंथ जो थी वो ज़्यादा थी, ठीक है। तो उसको हम इमर्सन ने, रॉबर्ट इमर्सन ने बताया था, इसीलिए इसको कहते हैं इमर्सन्स एनहांसमेंट इफेक्ट, ठीक है। तो यहाँ तक था ये Absorption और Action spectrum. इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन के बारे में and C three C four pathway के बारे में पढ़ेंगे। सो बाकी करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.